मॉल्स नाय मॉल्टिपल ॉल्टि जो हैं ऐके वेस्ट बॉटल में ग्रोह करे रहे हों हैं ही सक तक प्लेटोर चपाइन फैरेख दर्वाप में पेलग तो सामें सब्सक्रीड सेवीड को अटैच करा हुए तो चलिए फ्रेंड से इन कटिंग को निकालते हैं और देखते हैं कि रूट से कितने अच्छे से ग्रूव हुई है और यहां पर मैंने कुछ दिन पहले ही स्वीट पिटेटो वाइन की कुछ कटिंग सी जो मैंने पानी में डाली थी और उसके साथ कोलिय इसकी भी डाली थी और यहां पर यह देखिए कितने फ्रेंड सतनी अच्छे से चोटी-चोटी सी डेलिकेट सी रूट्स है जो डेवलप हुई है और उसके साथ साथ प्लांट भी काफी एक्टिव लग रहा हुए और इस तरह से हम कटिंग जो है हम प्रॉपोगेट बड़ इसकी प्रॉट्स चाहिए जो है तरह से चोटी-चोटी-चोटी काटिंग भी डाली थी और आप वह बड़ी एक्टिव से हो गया है यहां पर यह देखिए उसकी रूट्स भी काफी अच्छे से आपको दिखने रहा होगा स्क्रीन पर काफी अच्छे से ग्रोग हुई है इ हाला कि यह कुछ दो कटिंग्स थी जो जब मैंने निकाली थी तो इतनी जाद इसकी रूट्स बनी नहीं थी लेकिन फिर भी यह जो प्लांट है यह काफी एक्टिव है और मुझे यकीन है आने वाले टाइम पर इसकी रूट्स भी बड़े अच्छे से ग्रोग होगी और अ जब इनकी रूट्स जो है वो अच्छे से ग्रोग हो जाए तब इनको किसी भी बॉट्स बड़े अच्छे से बॉट्स में इसका पॉट्टिंग मिक्स बना के आप इनको डाल सकते हैं और यहां पर यह देखिए फ्रेंड्स मैंने मनी प्लांट भी देखिए कितनी सारी मनी जुमें बॉट्स में हाट्स में करें में उसकी बॉट्स बड़ेक्टवा हेओं से इस तरह से करते हैं जब इसी प्लांट की प्रूनिंग अगेर combine णरती हुों तो मैं इसी तरह से बॉट्स को प्रोपगेट करना बड़ा इजी लगता है और हम जल्दी से काटते हomoots इसी तरह से ग्रोट यहां पर फ्रेंट्स में दिखाना चाहंगा या मैंने बहुत सारी चो कटिंग सी अपनी पेस्ट अपनी प्लैंटर में ग्रोट रहा है और अक्सर आपके गड़ो में इस तरह की बॉटल्स आती है वह खाली रहती है पैकने से बहुत रहें कि उनको हाला कि मैंने इनको कोई पेंट वगएरा नहीं किया है आप चाहे तो पेंट भी कर सकते हैं हाला कि यह मुझे बिलकुत ट्रांस्पेरेंट सी मुझे बहुत ही सुन्तर लग रही है यहां से चलगती हुई इसकी जो रूट्स हैं वो भी बड़ी अच्छे लगते हैं दो ति